हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस्त आपका आपके अपने चैनल में स्वागत करती हूँ तो जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि आज मैं बहुत ही इंटरस्टिंग और बहुत ही डिलीशिस रेसिपी लेकर आई हूँ आप सब के लिए और यह बहुत महेंगी भी है यह राजसान की बहुत फेमस चटनी है तो वीडियो को पूरा देखना तभी आपको पता चलेगा कि यह डिलीशिस चटनी आप अपने गर पे कैसे बना सकते हैं तो फटावर से शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे लसन ले लेंगे मैंने 200 ग्राम लसन ले लिया है इस तरीकी से इसको चिल लीजिए यह मोटा लसन आ रहा है आजकल मार्किट में इसली अवैलिबल हो जाएगा और इसको लेके हम इस इमाम दस्ते में कूट लेंगे तो हमें इस सारा का सारा लसन में अच्छे से पहले चिल के आप इसको इमाम दस्ते में डाल दीजिए इसको मिक्सी में नहीं पीसना इसको सिल्वट्टे में नहीं पीसना इसको सिर्फ ऐसी ही इमाम दस्ते में पीसना है अगर आपके पास इमाम दस्ता नहीं है तो आप सिल्वट्टे से भी हलका हलका कूट सकते हो या गिलास बेलन के साथ भी कूट सकते हो तो इस तरीके से आप हल्दी डालेंगे एक टी स्पून इसमें धन्या पॉर्ड डालेंगे और थोड़ा समयने कश्मीरी लालमिश डाला है कलर के लिए तो इनको डाल के हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे तो सबसे पहले मिक्स कर लिजिए साहरे के साहरे लसन और मसाले को तो जैसा कि आप करना है तो जब यह सब मिक्स हो जाए तो हमें क्या करेंगे पैन लेंगे पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे आप सरसो का तेल भी लिशकते हैं पर थोड़ा सा हम हींग डालेंगे एक चोताई चमच हींग और हाफ टी स्पून इसमें जीरा डालेंगे और जो हमने लसन का बनाया है मतलब दरदरा पूट के उसमें मसाले वगरा डाला है वो हम इस तेल के अंदर डाल देंगे और अच्छे से इसको चलाते रहेंगे लगातार थोड़ी देर तक हमें टोटल लसन को दस मिनट तक पकाना है दो से तीन मिनट तक हम इसी तरीके से पकाएंगे फिर उसके बाद हम इसको ढख कर पकाएंगे साथ से आट मिनट तक के लिए इसको हम पहले ढख देते हैं जैसी दस मिनट हो जाएंगे उसके बाद हम धकन को हटाएंगे और हम में देख रहे यह देखिए इसका कलर कितना डिलीशिस लग रहा है नफ इतना डिलीशिस लगए रंदन टेस्टी बीये तो फ्लेब को आफ कर दीजिए और इसमें थोड़ा सान मख डाल दिए अपने स्वाध के अनुसार और इसको अच्छे से हम मेक्स कर लीगे गेजिकी फ् बिल्कुल सामने से दिखाती हूं तो यह देखिए कितना डिलेशियस लग रहा है फ्रेंड्स एक बार इसे आप घर में जरूर ट्राय करना और मुझे जरूर बताना कि आपको रैसिपी कैसे लगी सच बता रही हूं आपको इतने डिलेशियस लगी कि इस रैसिपी कि आप बा अगर आप में चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और साथी साथ बैल आइकन प्रेस करना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले अगर आपने पहले से सब्सक्राइब करका तो बहुत ज्यादा धन्यवाद तो फ्रेंड आपको मिलते हैं नेक्स डेसेपी में कुछ डिलीसिस खाने के साथ बाइबाइब